नेक्स्ट क्वेश्चन 2019 का सवाल है। Question says the displacement of a particle executing SHM is given by y is equal to A naught plus A sine omega t plus B cos omega t. Then the amplitude of its oscillation is given by, और चार ऑप्शन दे रखे हैं। ऑप्शन है A plus B या फिर A naught plus under root of A square plus B square का अंडर रूट, या फिर under root of A square plus B square, या फिर under root of A square plus A plus B का होल स्क्वायर। Now simple सवाल है, बेसिक्स अगर अपने क्लियर हैं तो बहुत आराम से हो जाएगा सवाल। आ, मैं आपको यहाँ पे कुछ बेसिक्स भी क्लियर करता हूँ। इसको ऐसे समझते हैं कि अगर अपने को ये दिया हुआ है कि y is equal to A naught plus A sine omega t plus B cos omega t, ये अपनी किसी एस एच एम की इक्वेशन है। ऑलराइट, now इस केस में अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे इन दोनों को देखेंगे तो ये सुपरपोजिशन ऑफ एस एच एम की यहाँ पे बात हो रही है। अगेन यहाँ पे कुछ किताबों में इसका सोल्यूशन गलत दिया हुआ है, I have no idea why, but वो सोल्यूशन उन्होंने गलत दिया हुआ है। दो वेव्स अगर आप साइनसोइडल को वेव्स अगर ऐड कर रहे हैं, उनको अगर आप वेक्टर्स की तरह ऐड कर रहे हैं तो उसका कुछ क्राइटेरिया होता है, वो हमें फॉलो करना होएगा। ऑलराइट, सो यहाँ पे अगर हम सिर्फ एक मिनट के लिए सिर्फ और सिर्फ इसको अगर एडिशन को देखें तो इस केस में हम लिख सकते हैं इसका जो y आएगा इन दोनों का एडिशन वो होएगा A net multiplied by sine of phase of A one, phase of A one plus alpha. यहाँ पे ए वन वो होएगा जिसका फेज छोटा होएगा। सो हमें पता करना पड़ेगा कि इन दोनों में से किसका फेज है। ना इन दो, ये जो दो आपकी वेव्स हैं उन दो वेव्स को अगर आप वेक्टर की तरह ऐड करना चाहते हैं तो दो वेव्स हैं उनको अगर हम वेक्टर की तरह ऐड कर रहे हैं उससे कुछ क्राइटेरिया है। पहला क्राइटेरिया तो ये है कि दोनों आपके साइन होने चाहिए, दोनों को साइन होना बड़ा ज़रूरी है, दोनों का एम्पलीट्यूड पॉजिटिव होना चाहिए। तीसरी कंडीशन है कि दोनों का ओमेगा टी वाला पोर्शन दोनों का पॉजिटिव होना चाहिए। साइन प्लस कॉस आप नहीं कर सकते, साइन प्लस साइन ही होएगा। ऑलराइट, सो इसको हमें कन्वर्ट करना होएगा। सो अभी मैं सिर्फ आपको ये सिखा रहा हूँ कि इसको कन्वर्ट कैसे करना है। ऑलराइट, सो इन दोनों को अगर हम कन्वर्ट करने के लिए इस तरह से लिखेंगे तो इसको आप लिख सकते हैं A sine of omega t plus B sine of omega t plus pi by two. Right, इसको हम कॉस को साइन में कन्वर्ट करेंगे। ओमेगा टी का पार्ट पॉजिटिव होना चाहिए, ओमेगा इसको pi by two minus omega t भी लिख सकते थे, पर वो उस केस में हम ऐड नहीं कर पाएंगे। तो जब हम इसको इस फॉर्मेट में लिखेंगे तो जो आपका ए नेट है आ, वो ए नेट हो जाएगा, आ, इसको हम ए नेट को लिखते हैं under root of A one square plus A two square plus twice A one A two cos of delta phi. Right, और यहाँ पे अपना ए वन होएगा जिसका फेज छोटा हो, तो ए वन इस हिसाब से देखेंगे तो ये वाली टर्म आपकी ए वन हो जाएगी। सो इसको आप लिखेंगे ए वन यानी कि ये आपका हो गया A square plus B square plus twice A B cos of pi by two. Now अपने को ये बात पता है कि cos of pi by two zero हो जाएगा because 90 degree का कॉस आपका जीरो होता है। तो उस केस में ये वाली टर्म जो आपकी बन जाएगी ए नेट आ जाएगा, ये हो जाएगा A square plus B square. So आपका ए नेट जो है वो बन गया A square plus B square का अंडर रूट। ये आपका ए नेट ऐसे निकाल सकते हैं। नाउ एक बार इस पे और चर्चा कर लेते हैं कि अल्फा कैसे निकालेंगे। इस अल्फा के लिए हम लिखते हैं कि tan alpha will be equal to, इसे हम लिखते हैं ए वन साइन ऑफ, ये आएगा आपका sine of delta phi divided by A two plus, नहीं ये होएगा ऊपर A two sine, A two sine alpha नीचे A one plus A two cos delta phi. ये आपकी वैल्यू होएगी टेन अल्फा की। नाउ इस केस में आपका जो ए टू है वो बी है, सो इसकी वैल्यू हो जाएगी बी मल्टीप्लाइड बाय आपका डेल्टा फाई जो है दोनों के बीच का फेज डिफरेंस वो आपका पाई बाय टू है, so sine pi by two one हो जाएगा डिवाइडेड बाय ए वन यानी कि A plus A two cos delta phi zero हो जाएगा यानी कि जीरो, तो ये आपका टेन अल्फा की वैल्यू हो गई। इस सवाल में हालांकि इसको हमें ज़रूरत नहीं है, बट मैंने आपको फिर भी करना सिखा दिया। नाउ इस बेसिस पे हम ये कह सकते हैं अपनी जो ओरिजिनल इक्वेशन है, ओरिजिनल इक्वेशन ये वाली जो है ये आ गई आपकी y is equal to A naught plus under root of A square plus B square multiplied by sine of phase of A one जो है वो आ गया आपका ओमेगा टी प्लस ये वाला phase tan inverse B by A alpha ये आ गया। नाउ अब इस इक्वेशन को अगर हम गौर से देखेंगे तो ये इक्वेशन जो है इस वाली इक्वेशन में ये आपका एस एच एम का एम्पलीट्यूड है, ये आपके आप मीन पोजीशन जो है ये उसकी लोकेशन है। तो हो ये रहा है इस इक्वेशन में या इस मोशन में कि ये आपका मान लीजिए पार्टिकल है जो एस एच एम कर रहा है, ये आपका ग्राउंड है और ये आपकी लोकेशन जो है ये ए नॉट मान लो ग्राउंड से ऊपर है यहाँ पे, और जो एस एच एम हो रहा है उस एस एच एम का एम्पलीट्यूड जो है यहाँ से ऊपर गया फिर वापस आया, फिर ये जो ऐसे एम्पलीट्यूड हो रहा है ये, ये एम्पलीट्यूड, इस एम्पलीट्यूड की वैल्यू है under root A square plus B square. तो अगर सवाल हमसे पूछा जा रहा है कि एम्पलीट्यूड का ऐसा जो आपका एस एच एम है उसका एम्पलीट्यूड कितना होएगा, एम्पलीट्यूड ऑफ एस एच एम, तो answer is A square plus B square का होल अंडर रूट। अगर हमसे पूछा जाए कि y की मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू कितनी होएगी, तो इस केस में हम लिखते हैं y की जो मैक्सिमम वैल्यू होएगी वो A naught plus under root of A square plus B square, minimum value कितनी होएगी A naught minus this, again depending on ये आपका ए नॉट से ज़्यादा है या कम है वो कंडीशन दी होएगी। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपका option number C A square plus B square का होल अंडर रूट ये आपका एस एच एम का एम्पलीट्यूड होएगा। Right, so option number C would be the right choice.